Hello friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel में। तो आज हम लोग इस वीडियो में Ncert Class 6 का Math Chapter 1 Exercise 1.2 को सॉल्व करेंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, एकदम आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। इससे पहले मैंने Exercise 1.1 का अपलोड कर दिया है, यदि आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ पर लिंक जाकर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग आज Exercise 1.2 का पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है ना दिया हुआ है क्वेश्चन, क्या कहता है देखिए, क्वेश्चन 1 में कहता है a book exhibition was held for 4 days in a school, the number of tickets sold at the counter on the first, second, third and final day was respectively 1094, 1812, 2050 and 2751. Find the total number of tickets sold on all the 4 days. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक बुक एग्जीबिशन है, मीन्स बुक का जो है ना वो प्रदर्शन हो रहा है एक तरह से स्कूल में, और 4 दिनों का हो रहा है, 4 डेज का। अब देखिए यहाँ पर कहता है, यहाँ पर जो है ना काउंटर में टिकट्स सोल्ड हो रहा है, मतलब यहाँ बेचा जा रहा है, ठीक है। फर्स्ट डे देखिए यहाँ पर सेकेंड डे भी है, थर्ड डे है और फाइनल डे। आप इसको फाइनल डे को 4 डे भी बोल सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर टोटल 4 डेज है। फर्स्ट डे में देखिए 1094 टिकट्स का सोल्ड होता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सेकेंड डे यहाँ पर 1812 टिकट्स का यहाँ सोल्ड होता है, ओके। और थर्ड डे 2050 टिकट्स का सोल्ड होता है, एंड लास्ट आपका फाइनल डे, तो फाइनल डे में 2751 टिकट्स का यहाँ पर सोल्ड होता है। तो आपका क्वेश्चन क्या कर रहा है, find the total number of tickets sold on all the 4 days, means चारों दिन मिला के, 4 डेज मिला के आपका टिकट्स कितना हुआ, यही बताना है आपको। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे आप आंसर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिखना है आपको number of tickets, number of tickets sold on first day, on first day. तो इस तरीके से लिख लेना है number of tickets sold on first day. तो यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं इक्वल टू दे के, यहाँ पर देखिए कितना दिया हुआ है फर्स्ट डे में, तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट डे में है आपका 1094, तो यहाँ पर लिखिए 1094।
आगे उसी तरह लिख लेना है आपको। देखिए number of, number of tickets, number of tickets sold on second day, second day is equal to, second day में कितना है देख लेते हैं। देखिए सेकेंड डे में है one thousand eight hundred twelve, one thousand eight hundred twelve. अब उसी तरह से आगे भी लिखना है आपको, number of tickets sold on third day, तो थर्ड डे में कितना है वो भी देख लेते हैं, 2050 है, तो यहाँ से आपको लिख देना है 2050। And final day, final day was 2751, तो यहाँ पर आपको लिख देना है number of tickets, number of tickets sold on, यहाँ पर थर्ड के जगह में आप फाइनल, चलिए फाइनल लिख देते हैं, final day is equal to कितना है देखिए 2751, 2751। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, सिर्फ ऐड कर देना है यहाँ पर, ठीक है, इसको यहाँ पर प्लस कर देना है आपको। चलिए इसको प्लस करते हैं, four four two six six one seven, यहाँ पर आपको सेवन लिख देना है। अब यहाँ पर देखिए nine one ten five fifteen five twenty, तो यहाँ से आपका आ गया ट्वेंटी, कैरी आपका टू रह गया। अब यहाँ पर देखिए वंस तो ऐड कर लिए, टेंस भी ऐड कर लिए। अब यहाँ पर हंड्रेड, तो हंड्रेड वाला में यहाँ देखिए जीरो है, यहाँ पर एट है और यहाँ पर जीरो है और यहाँ पर सेवन है, एट सेवन यहाँ से आ गया आपका फिफ्टीन और कैरी टू, तो सेवनटीन, सेवनटीन का सेवन कैरी वन रहा। अब यहाँ से two two four four one five five one six और कैरी वन सेवन, तो आपको यहाँ पर लिख देना है सेवन। तो यहाँ पर देखिए ये आ गया आपका क्या, टोटल, टोटल टिकट्स सोल्ड, यहाँ पर आप इक्वल्स टू लगा सकते हैं। तो देखिए टोटल कितना हुआ सोल्ड, 7707, इतना टिकट्स आपका सोल्ड हुआ। तो आपको यहाँ पर एक लाइन नीचे में लिख देना है, therefore 7707 tickets were sold on all the 4 days, 4 तो इस तरीके से ये हो गया इसका आंसर। तो आप इसको अब नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट अब आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2। देखिए इसमें कहता है Shekhar is a famous cricket player,
He has so far
scored 6980 runs in the test matches, he wishes to complete
10,000 runs.
How many more runs does he need. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर शेखर नाम का एक फेमस क्रिकेटर प्लेयर है, इन्होंने क्या किया है 6980 रन्स ये कंप्लीट कर लिया है मैच टेस्ट में, ठीक है। अब यहाँ पर इसको 10,000 रन्स कंप्लीट करना है, तो यहाँ पर मुझे और कितने रन्स की रिक्वायर्ड है, कितने रन्स की ज़रूरत है। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, इतना आपको यहाँ पर इतना रन्स बना चुका है, इतना रन्स लाना है उसको, बनाना है इसको, तो क्या करेंगे इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, इसका आंसर निकल के आ जाएगा। यहाँ पर इसका आंसर लिखेंगे रन्स टू अचीव, इसको अचीव करना है कितना, तो देखिए अचीव मीन्स उसको कितना और इसको मीन्स कितना कंप्लीट करना है टोटल, तो 10,000 इनको कंप्लीट करना है, ठीक है। शेखर को 10,000 कंप्लीट करना है रन्स, तो runs to achieve is equal to 10,000। अब देखिए यहाँ पर जो है ना आपको लिखना है runs scored, runs scored means इन्होंने कितना रन्स स्कोर्ड ऑलरेडी कर चुका है, तो उसको लिख देना है 6980। तो यहाँ पर लिख देना है आपको 6980, ये इतना इन्होंने क्या किया है, स्कोर्ड पहले से बना चुका है। तो इसको क्या करेंगे, सीधा सीधा हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको लिख देना है रन्स रिक्वायर्ड मीन्स इसको कितना और रन्स का ज़रूरत है, आवश्यकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, जीरो में जीरो माइनस करेंगे, आ जाएगा आपका जीरो। यहाँ पर जीरो है, जीरो में एट माइनस नहीं होगा, कैरी लेंगे तो यहाँ कैरी यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर भी तो जीरो है, यहाँ से भी कैरी नहीं मिलेगा, यहाँ भी जीरो है, यहाँ से मिलेगा, ये आएगा यहाँ जीरो के पास टेन बनेगा, फिर यहाँ टेन से यहाँ आएगा, यहाँ पर टेन बनेगा, यहाँ पर नाइन बन जाएगा। याद रखना है इस तरीके से, यहाँ पर नाइन बन गया, यहाँ पर टेन बन गया और यहाँ पर जीरो हो गया। अब यहाँ से टेन से फिर निकालेंगे, यहाँ पर हो जाएगा टेन, यहाँ पर हो जाएगा फिर नाइन। तो याद रखिएगा इसको बहुत ही, ठीक है, आसानी से आप इसको बना सकते हैं। तो यहाँ टेन हो गया, टेन में एट माइनस करेंगे, आ जाएगा आपका यहाँ से टू। अब यहाँ पर बचा कितना, देखिए मैंने बताया था यहाँ पर नाइन अभी बचा हुआ है, यहाँ पर नाइन में नाइन माइनस करेंगे, आ जाएगा आपका यहाँ पर जीरो। उसके बाद देखिए यहाँ पर भी नाइन बचा हुआ था, नाइन में सिक्स माइनस करेंगे, आ जाएगा आपका यहाँ से थ्री। यहाँ तो जीरो हो गया था क्योंकि ये चल गया था इधर कैरी के रूप में। तो चलिए यहाँ पर देखिए हम लोग का आ गया रन्स रिक्वायर्ड, मीन्स कितना उसको रन्स का रिक्वायर्ड है, ज़रूरत है। तो इतना वो ऑलरेडी बना चुका था और इतना बनाएगा तो क्या हो जाएगा इसका टेन थाउजेंड रन्स कंप्लीट हो जाएगा। तो नीचे आपको यहाँ पर लिख देना है therefore he needs three thousand twenty more runs, means इसको 3020 ज़्यादा रन्स का यहाँ पर रिक्वायर्ड है, ज़रूरत है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग सेकंड क्वेश्चन को सॉल्यूशन देख लिए, आप इसको नोट कर लीजिए। आगे अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3। देखिए क्वेश्चन में कहता है in an election the successful candidate registered five lakh seventy seven thousand five hundred votes and his nearest rival secured three lakh forty eight thousand seven hundred votes. By what margin did the successful candidate win the election. तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक इलेक्शन है, इस इलेक्शन में दो कैंडिडेट्स के बारे में यहाँ पर बात किया गया है। फर्स्ट कैंडिडेट जो सक्सेस हो गया है, मीन्स जो इलेक्शन जीत गया है, विन कर गया है, तो कितना वोट से five lakh seventy seven thousand five hundred इतने वोट से ये विन कर गया फर्स्ट कैंडिडेट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसका जो रिवल कैंडिडेट जो है, रिवल कैंडिडेट मीन्स उसका जो अपोजिट, अ, पार्टी है, ठीक है, इसके अपोजिट में जो है उन्होंने कितना वोट लाया, three lakh forty eight thousand seven hundred votes इतना सिक्योर्ड किया। By what margin did the successful candidate win the election. तो यहाँ पर सक्सेस कैंडिडेट जो है कितने वोट से जो है ना विन किया, जीता, या फिर कितने वोट से उसको हराया। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखना है आपको answer number of, number of votes, number of votes secured, S E C U R A D, secured by, पहले लिखेंगे सक्सेसफुल कैंडिडेट का, तो यहाँ पर लिख देंगे successful, successful candidate, successful candidate. तो देखिए इन्होंने कितना लाया, five lakh seventy seven thousand और फाइव हंड्रेड वोट्स इन्होंने इतना सिक्योर किया। अब यहाँ पर आपको लिखना है number of votes secured by, secured by his nearest, his nearest rival, his nearest rival, आपको इस तरीके से लिख देना है, ठीक है। Number of votes secured by his nearest rival. तो देखिए यहाँ पर कितना वोट्स लाया था, तो यहाँ पर लाया था three lakh forty eight thousand seven hundred, ये हो जाएगा three lakh forty eight thousand and seven hundred, इतना ही वोट्स इसका नियरेस्ट वाला लाया था। अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको सिंपली आपको यहाँ पर माइनस कर देना है, ठीक है, आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तो यहाँ से देखिए इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं, जीरो से जीरो माइनस करिएगा जीरो आ जाएगा, जीरो से जीरो माइनस करिएगा फिर यहाँ पर जीरो आ जाएगा। उसके बाद फाइव में तो सेवन माइनस नहीं होगा, कैरी लेना पड़ेगा, फिफ्टीन में सेवन माइनस करिएगा तो एट आ जाएगा। अब यहाँ पर सिक्स बचा, सिक्स में तो एट माइनस नहीं होगा तो कैरी लेना होगा, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन में एट माइनस होगा तो आ जाएगा आपका एट। फिर से अब यहाँ पर देखिए बचा यहाँ पर आपका सिक्स, सिक्स में फोर माइनस करिएगा तो आ जाएगा आपका टू, और यहाँ पर देखिए फाइव में थ्री माइनस करिएगा तो यहाँ से भी आपका आ जाएगा two, two lakh twenty eight thousand eight hundred ये वोट्स यहाँ पर आ गया आपका। तो यहाँ पर इसमें लिख देना है आपको, तो यहाँ से आपको लिख देना है देयरफॉर मार्जिन बिटवीन देम, तो दोनों के बीच में जो मार्जिन था तो कितना था, तो इतना का मार्जिन है, मतलब इतना वोट से आगे निकल गया, ठीक है। तो एक लाइन नीचे भी आपको लिख देना है the successful, the successful candidate, the successful candidate won by a margin of two lakh twenty eight thousand eight hundred votes, ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लीजिए। अब आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन में कर रहा है Kriti book store sold books worth rupees two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one in the first week of June and books worth rupees four lakh seven hundred sixty eight in the second week of the month. How much was the sale for the two weeks together, in which week was the sale greater and by how much. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कृति एक बुक स्टोर दुकान में रहती है और यहाँ पर बुक सेल करती है। तो उन्होंने क्या किया, फर्स्ट वीक में जो है ना जून का फर्स्ट वीक में two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one sold की, बेची। अब देखिए सेकेंड वीक में, मंथ का सेकेंड वीक में four lakh seven hundred sixty eight books उन्होंने सोल्ड की, बेची, ठीक है। तो इसमें कह रहा है how much was the sale for the two weeks, तो दोनों वीक में मिला के कितना सोल्ड की रुपीज़, ठीक है, रुपीज़ में बताना है कितना रुपीज़ का वो बुक सोल्ड की। उसके बाद बोल रहा है in which week was the sale greater and by how much, और कह रहा है कि कौन सा वीक में ज़्यादा किया और कितना इसमें ज़्यादा किया। तो सबसे पहले यहाँ पर इसको यहाँ पर आंसर में लिखिए। देखिए सबसे पहले क्या लिखेंगे, यहाँ पर जो है ना दिया हुआ है book sold in first week, यहाँ पर देखिए दिया हुआ है book sold in first week में कितना है उसको लिखेंगे। तो लिखना है सबसे पहले आपको यहाँ पर books sold in first week, book books sold in first week सबसे पहले आपको लिख देना है कितना है। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one, two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one sold की फर्स्ट वीक में। उसके बाद लिखना है books sold in second सेकेंड वीक, तो सेकेंड वीक में देख लेते हैं कितना है, फोर लाख, फोर लाख और सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट, यहाँ पर रुपीज़ का सिंबल आपको लगा देना है। अब देखिए यहाँ पर इसको क्या करिएगा, ऐड कर देना है आपको, सिंपली इसको ऐड कर देना है, पता चल जाएगा टू वीक्स में कितना, तो कितने रुपीज़ का यहाँ पर सोल्ड हुआ, इसको ऐड कर देंगे सिर्फ। एट वन नाइन आ जाएगा, six nine fifteen carry one रह जाएगा, eight seven fifteen carry one sixteen, यहाँ पर six carry one carry one रह गया, फाइव और कैरी वन सिक्स हो गया, यहाँ से आपका एट आ गया, फोर टू यहाँ से आपका सिक्स आ गया। तो देखिए six lakh eighty six thousand six hundred fifty nine इतना का ये सोल्ड कर ली है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको लिख देना है नीचे में total, total books, total books sold is equal to दे देना है, इतना बुक्स का सोल्ड किया। अब देखिए फ्रेंड्स आपको बताना है कि कौन सा वीक में ज़्यादा सोल्ड हुआ है। तो देखिए आपको दिख रहा है यहाँ पर सेकंड वीक में जो है ना सोल्ड फोर लाख का हुआ है, यहाँ पर टू लाख का, तो सेकेंड, अ, वीक में आपका ज़्यादा सोल्ड हुआ है, तो आपको यहाँ पर लिख देना है therefore sale of second, sale of second week, second week is greater, is greater than that of first week, first week. तो सेकेंड वीक में ज़्यादा सेल हुआ है फर्स्ट वीक से। अब यहाँ पर आपको बताना है कि कितना अधिक हुआ है, ठीक है। यहाँ तो बता दिया कि सेकेंड वीक में ज़्यादा सेल हुआ है, अब बताना है कि कितना अधिक हुआ है, कितना ग्रेटर है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख लेंगे books sold in first week, book sold in first week. तो देखिए फर्स्ट वीक में कितना था, सेकेंड वीक में फर्स्ट वीक को माइनस कर देंगे, तो आपको यहाँ पर लिख देना है सेकेंड वीक, सेकेंड वीक। तो सेकेंड वीक में कितना है, four lakh seven hundred sixty eight, ठीक है, इतना का ये सोल्ड हुआ है इसमें। अब यहाँ पर लिख देना है आपको बुक्स सोल्ड इन, यहाँ पर आपको लिख देना है first week is equal to, तो यहाँ पर कितना है देखिए two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one इतना। अब इसमें सब्ट्रैक्ट कर देना है आपको, बस हो जाएगा। देखिए एट में वन माइनस कीजिएगा सेवन आएगा, सिक्सटीन में नाइन माइनस कीजिएगा सेवन आ जाएगा, और फिर यहाँ पर देखिए सिक्स आ गया, यहाँ पर सिक्स में एट माइनस नहीं होगा, यहाँ से केयर लेने पर यहाँ टेन होगा, फिर यहाँ से केयर लेने पर यहाँ पर नाइन, यहाँ पर टेन, फिर यहाँ पर केयर लेने से यहाँ पर सिक्सटीन और यहाँ पर नाइन, तो सिक्सटीन में एट माइनस करेंगे एट आ जाएगा, यहाँ पर नाइन में फाइव माइनस कीजिएगा फोर आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर नाइन में एट माइनस कीजिएगा वन आ जाएगा, और यहाँ से थ्री में टू माइनस कीजिएगा वन आ जाएगा। One lakh fourteen thousand eight hundred seventy seven ये हो गया आपका अधिक, मीन्स ज़्यादा ग्रेटर हुआ सेकेंड वीक में, ठीक है, फर्स्ट वीक से ज़्यादा ये इतना अधिक हुआ, तो आपको यहाँ पर लिख देना है मोर, books, more books sold in second week. तो देखिए यहाँ पर लिख देना है आपको more books sold in second week 1,14,877। उसके बाद आपको नीचे लिख देना है यहाँ पर therefore 1,14,877 more books, more books were sold in second week. तो इस तरीके से आपको लिख देना है, ये हो गया इसका आंसर। तो आप इसको नोट कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अब next question. Find the difference between the greater and the least number that can be written using the digit 62743 each only once. तो चलिए इसको भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसमें कर रहा है कि यहाँ पर जो डिजिट दिया है 1 2 3 4 5, 5 डिजिट का जो सबसे ग्रेटर नंबर होगा और यहाँ पर सबसे लीस्ट नंबर होगा, तो सबसे बड़ा और सबसे छोटा नंबर का यहाँ पर डिफरेंस आपको बताना है, इसमें सब्ट्रैक्शन आपको करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लिखेंगे greater, greater five digit, five digit number, five digit number using, using digit, using digit six two six two seven four three. तो इसको यूज़ करके सबसे यहाँ पर ग्रेटर नंबर सबसे बड़ा क्या होगा, क्या नंबर हो जाएगा, तो बड़ा से स्टार्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए 7, उसके बाद यहाँ पर देखिए 7 के बाद हो जाएगा आपका 6, उसके बाद हो जाएगा आपका 6 के बाद 7 6 4 3 2, ये हो गया आपका ग्रेटर नंबर। ठीक है, यहाँ से ग्रेटर नंबर आ गया आपका। अब यहाँ पर आपको लिख देना है smallest 5 digit number using digit इतना। तो यहाँ पर स्मॉलेस्ट नंबर बनाने के लिए आपको स्मॉल डिजिट से स्टार्ट करना है। 3, उससे पहले 2 है, 2 लिखना है आपको, 2 3 4, उसके बाद देखिए 6 7। अब इसमें आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है इसको। ठीक है, आ जाएगा इसका आंसर। देखिए 12 में 7 माइनस होगा, यहाँ से आपका आ जाएगा 5, यहाँ पर 2 आएगा। अब यहाँ पर 2 बच गया, 2 में 6 माइनस नहीं होगा, कैरी लेना है, 12 में 6 माइनस करिएगा फिर 6 आएगा, यहाँ पर आ गया आपका 3, 3 में 4 नहीं माइनस होगा, कैरी लीजिएगा 13, 13 में 4 माइनस कीजिएगा, आ जाएगा आपका
9 आ जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ 5 बचा, 5 में 3 माइनस होगा, आ जाएगा आपका 2। उसके बाद यहाँ पर देखिए 7 में 2 माइनस होगा तो यहाँ से आपका आ जाएगा 5।
तो यहाँ से देखिए आपका आ गया 52,965। तो इसको यहाँ पर सब्ट्रैक्शन करने से ये आता है, तो आपको नीचे यहाँ पर एक लाइन लिख देना है, therefore the difference, is कितना आया, 52,965। ये हो गया इसका आंसर। ठीक है, तो आप इसको देख लीजिए, नोट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं अब इसका अगला क्वेश्चन को लेकर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का भी नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि इससे आगे वाला पार्ट आपको जल्द से जल्द मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.